हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Welcome back my new video. और गाइस, जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है वैसे वैसे हमारी स्किन पे जो है प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। और क्योंकि जब हमारी एज कम होती है, जैसे 25 की हो या उससे कम हो, तब हमें अपनी स्किन पे कोई प्रॉब्लम दिखाई नहीं देती है। जैसे कि हमारी स्किन लूज़ नहीं होती है, एकदम टाइट रहती है, ना हमारी स्किन पे फाइन लाइंस रहती हैं, ना ओपन पोर्स रहते हैं, क्योंकि वो एज ऐसी होती है। पर जहाँ भी हमने थर्टी या थर्टी फाइव प्लस क्रॉस किया, उसके बाद हमारे फेस पे फाइन लाइन्स दिखाना स्टार्ट हो जाएँगी। जैसे कि यहाँ पे दिखनी स्टार्ट हो जाएँगी, आंखों के आसपास दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी, यहाँ पे दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी और ओपन पोर्स दिखाई देने स्टार्ट हो जाएंगे। हमारी स्किन जो वो लूज़ हो जाएगी, ढीली होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो कुछ चीज़ें हैं जिन्हें हम यूज करके इस चीज़ को डिले कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप अपनी स्किन की केयर करते हो, अपनी स्किन का ध्यान रखते हो, तो ये चीज़ इतनी जल्दी नहीं आती हैं। क्योंकि क्या होता है, जब हम अपनी स्किन को बिल्कुल भी ध्यान नहीं देंगे, ना ही अपनी डाइट पे ध्यान देंगे, ना ही स्किन पे ध्यान देंगे, तो ये चीज़ें खुद पे खुद टाइम से पहले आना स्टार्ट हो जाएंगी। तो इसीलिए आपको अपनी स्किन का बहुत ध्यान रखना है। अगर आप 35 प्लस हो गए हो तो आपके लिए तो ये ज़रूरी है, 25 प्लस भी हो तब भी आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जिनकी स्किन लूज़ हो गई है उसके बाद वो ए, मतलब ध्यान देंगे तो दिक्कत स्टार्ट हो जाती है। अगर आप पहले से ही ध्यान देते हो अपनी स्किन पे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आती है। तो, तो गाइज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक डी वाई। तो ये वाला जो फेस मास्क आपको कैसे बनाना और कैसे लगाना है वो मैं आपको बताती हूँ, तो आप आगे देखिएगा और बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो में एंड तक। और अगर आप, आपको ये मेरा डी वाई अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो मैं मिलती हूँ आपको वीडियो में आगे, तो आप देखते रहिएगा। तो गाइज यहाँ पे फेस मास्क बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया एक चम्मच मेथी पाउडर और एक चम्मच मैंने लिया है चावल का आटा और एक चम्मच मैंने डाला है इसमें भर के दही यानी कि कर्ड। और जी यहाँ पे मैंने एक ही चम्मच ले लेना है शहद, क्योंकि ये वाला जो फेस मास्क हम बना रहे हैं ये हमारी स्किन को टाइट करेगा, हमारे कलर को इन्हेंस करेगा, फेयर करेगा और हमारे जो फेस पे ओपन पोर्स है उनको मिनिमाइज़ करेगा। तो उसके लिए मैंने आधा जो है वो मतलब ऑरेंज लिया है, आप हाफ ऑरेंज लीजिएगा और उसी के जूस के साथ आप इसको पेस्ट बनाइएगा, क्योंकि ऑरेंज में विटामिन सी होता है जो हमारे कलर को फेयर करता है और हमारी स्किन के लिए विटामिन सी बहुत ज़रूरी है। चाहे सीरम हो, चाहे आप कोई भी फेयर क्रीम लगाते हो, अगर उसमें विटामिन सी है तो आपका कलर फेयर होगा। तो यहाँ पे इसीलिए मैंने ऑरेंज से ही इसका पेस्ट बनाया है, पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया, दही और ऑरेंज से ही पेस्ट बनाया है। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट बना लिया था। आपको अपना फेस क्लीन करने के बाद पूरे फेस पे आप इसको लगा लीजिएगा अच्छे से, क्योंकि जो मैंने मेथी पाउडर डाला है वो एंटी एजिंग है, तो जो हमारे फेस पे एज के साइन दिखाई देते हैं उसको कम करेगा। चावल का आटा जो है उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है, तो वो हमारे फेस पे जितनी भी डेड सेल्स है उनको रिमूव करेगा और हमारे कलर को फेयर करेगा, क्योंकि चावल जो है वो हमारे कलर को कांच जैसा बनाने के लिए काफ़ी मददगार साबित होता है। तो इसको आपको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट अपने फेस पे रखना है। उसके बाद आपका ये ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा, तो आपको थोड़ा सा हल्के हाथ से रब करके इसको छुटाना है। मतलब स्क्रब करते हैं दो तीन मिनट ऐसे करके आपको अब पानी से वॉश कर लेना है। और आप देखो मेरा फेस एकदम क्लीन हो गया है।
और गाइज़ मेरे फेस पे आपको एक ग्लो सा दिखाई दे रहा होगा। तो गाइज़ आप इस पैक को डेली भी यूज़ कर सकते हो, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और बाद में आपको मॉइस्चराइज़र लगा लेना है। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इसी तरह की मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye bye, जय माता दी।